नमस्कार दोस्तों, मैं pushpendra singh. आज की न्यूज एंड अपडेट में आपका स्वागत है। छोटा सा डिस्क्लेमर आप सभी के साथ में, और न्यूज अपडेट यहाँ पर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो पहली न्यूज है यहाँ पर, बड़ी न्यूज है यहाँ पर, Rich Dad Poor Dad founder Robert Kiyosaki ने वार्निंग दी है यहाँ पर, everything will fall, everything will goes down, everything will crash, ऐसा उनका कहना है। Plan to buy more bitcoin. और इन्होंने यहाँ पर एक और चीज़ कह दी है कि यहाँ पर ट्राई करना, जब ये क्रैश हो तो इस क्रैश के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा bitcoin Buy करना, क्योंकि bitcoin एक ऐसी मनी है जिसके अंदर क्या है कि अगर हम बात करें पिछले टू थ्री मंथ्स के अंदर स्टॉक मार्केट क्रैश हुआ है, सारी मार्केट क्रैश हुई है, लेकिन bitcoin ने यहाँ पर क्या है कि लगभग अपना फिफ्टी परसेंट अप दे दिया है ऑल टाइम लो से। और अभी तो ये शुरुआत है, अभी तो पिक्चर बाकी है। तो यहाँ पर ये काफ़ी बुलिश लग रहे हैं bitcoin के अंदर। मुझे लगता है कि इन्होंने अच्छा खासा मोटा इन्वेस्ट कर दिया है bitcoin के अंदर। पहले ये गोल्ड और सिल्वर के अंदर बहुत इन्वेस्ट करते थे, हालांकि ये अभी भी करते हैं, लेकिन अब की बार इनका मैं देख रहा हूँ यहाँ पर ही expect bitcoin investor to get richer when the Fed. तो यहाँ पर क्या कि जो आप देख रहे हो फेड की तरफ से बार बार रेट बढ़ाया जाता है, इंटरेस्ट रेट बढ़ाया जाता है, लेकिन ऐसे में क्या है कि ये काफ़ी बुलिश यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। छोटा मोटा नाम नहीं है, पूरे वर्ल्ड के अंदर इनकी जो बुक है वो यहाँ कोई भी बिजनेस पर्सन है, कोई भी स्टूडेंट है, वो इनकी बुक को पढ़ता ही पढ़ता है। तो यहाँ पर नेक्स्ट अपडेट के ऊपर चलते हैं कजाकिस्तान से। तो Kazakhstan mandate 75% revenue sale from crypto mining for tax purpose. अब आप सोच सकते हो कि 75% रेवेन्यू अपने आप में बहुत बड़ी बात है, और crypto माइनिंग को यहाँ पर क्या है कितने पॉजिटिव तरीके से देखते हैं। नेक्स्ट अपडेट की तरफ चलते हैं जो कि है शॉपिफाई से। शॉपिफाई एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जहां पर क्या होगा कि पेमेंट गेटवे की तरह यहाँ पर क्या है कि एनएफटी प्लस में क्या है कि यहाँ पर crypto को एक्सेप्ट किया जाएगा, और यहाँ पर क्या है कि शॉपिफाई ने पूरा प्लेटफॉर्म यहाँ पर लॉन्च कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं द स्टेट, यहाँ पर इनका कहाँ पर गया, हाँ ये, ये यहाँ पर देख सकते हो टोकन गेट करके इन्होंने यहाँ पर एक कंपोनेंट लॉन्च किया है जिसके अंदर क्या है कि पूरी पूरी आप यहाँ पर क्या है कि एनएफटी और इन सब सारी चीज़ों के अंदर ट्रेड कर सकते हो, और बड़े लेवल के ऊपर यहाँ पर ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म काम कर रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पर ब्राजील से। Brazil oldest bank allow residents to pay their taxes using crypto currency. मौज कर दी भाई। तो यानी कि आप अगर आप Crypto Currency आपके पास में है और आपको इनकम टैक्स पे करना है तो आप सीधा उसको यूज कर सकते हो इनके गवर्नमेंट के पोर्टल के ऊपर। The move will allow Brazilian tax payer to easily settle their tax liabilities, meanwhile expanding access to the digital asset ecosystem. मतलब यार दो घंटे पहले की न्यूज है, आप सोचो कि पूरे वर्ल्ड वाइड क्या चल रहा है, मतलब टैक्स भी आप crypto से पे कर सकते हो।
तो crypto की वैल्यू धीरे धीरे क्रिएट होनी स्टार्ट हुई है और अभी crypto यहाँ बहुत पुरानी नहीं है, crypto यहाँ पर बहुत न्यू है। तो ऐसे ऐसी चीज़ें यहाँ पर हमें देखने को मिल रही हैं आने वाले टाइम के अंदर। आप देखेंगे फाइनेंस मिनिस्टर भी कहेंगी हमारी भाई crypto है तो आपके, आपको ये डिस्काउंट मिलेगा, आपको ये बेनिफिट मिलेंगे। क्योंकि अभी देखो उनकी टोन कैसे चेंज हो रही है, अभी मैं उस न्यूज़ के ऊपर चलूँगा। नेक्स्ट अपडेट के ऊपर चलिए चलते हैं। ये यहाँ पर crypto स्कैम की न्यूज़ है, स्कैम के बारे में आपको अलर्ट डेली बेसिस के ऊपर करता रहता हूँ, तो वही न्यूज़ है। अब यहाँ पर सीधा अपना जी ट्वेंटी वाली न्यूज, न्यूज़ के ऊपर चलते हैं, जिसका बेसब्री से आप सभी को इंतजार है। कल news I, G twenty exploring crypto currency regulation, India's finance minister says. Bharat के अंदर यहाँ पर बहुत लंबे टाइम से डिस्कशन चल रहा है कि भाई crypto रेगुलेट होगी। तीन कमेटी अब तक बन चुकी हैं, कई बार बैन करने की बात हुई, कई बार सजा की बात हुई। आरबीआई गवर्नर ने कहा कि crypto खतरनाक है, crypto खतरा है, लेकिन यहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर ने भी कोई कमी नहीं छोड़ी थी। पहले बहुत सारी चीज़ें crypto के लिए नेगेटिव कही थी। पिछले अगर आप दो तीन इंटरव्यू देखेंगे तो आप देखेंगे इनका काफ़ी सॉफ्ट कॉर्नर नजर आ रहा है, क्योंकि इनको भी पता चल चुका है bitcoin को बैन नहीं किया जा सकता, पूरे world wide crypto currency accept हो रही है, पूरे वर्ल्ड वाइड ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है और इस चीज़ को एडेप्ट किया जा सकता है या रेगुलेट किया जा सकता है। अगर हमने इसको बैन कर दिया तो इसकी ब्लैक मार्केटिंग बढ़ जाएगी। जो यूएसडीटी है इंडिया के अंदर वो एक सौ बीस रुपये का मिलेगा कम से कम। तो यहाँ पर क्या है कि अगर आप देखोगे इन्होंने इसकी टेक्नोलॉजी की भी इंपॉर्टेंस को समझा है। आइए सुनवाते हैं इंटरव्यू में उन्होंने क्या कहा।
क्योंकि crypto में टेक्नोलॉजी का प्लेस ज़्यादा है, इनफैक्ट 99% वो ह्यूमन
अब आप देखोगे इन्होंने कहा crypto में टेक्नोलॉजी का यूज बहुत ज़्यादा है, इवन 99%, मतलब बिना, अब यहाँ पर क्या है ह्यूमन कंट्रोल नहीं है, यहाँ पर क्या है नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट क्या है यहाँ पर कि डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर है, क्योंकि जो ब्लॉकचेन क्या है एक डिजिटल डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर है, जिसके अंदर क्या है कि आपने जो चीज़ एक बार लिख दी वो परमानेंट हो गई, उसे कोई नहीं डिलीट कर सकता, कोई नहीं रिमूव कर सकता, कोई नहीं ऑल्टर कर सकता। तो इस चीज़ को इन्होंने यहाँ पर मुझे लगता है जो इन्होंने इंटरव्यू के अंदर वर्डिंग यूज करी है कि ये crypto अब पूरी तरह से समझ चुकी हैं।
नहीं इंटरेक्शन टेक्नोलॉजी का, उसमें हम सभी देशों से बात कर रहे हैं कि REGULATION अगर होना है, अगर होना है तो एक अलग देश अकेला कुछ कर नहीं सकते।
तो इन्होंने यहाँ पर आप देखोगे इन्होंने एक बहुत अच्छी चीज़ कही, अगर REGULATION होना है तो एक देश नहीं कर सकता। एक देश क्यों नहीं कर सकता? हमारे यहाँ पर बहुत सारे भाई देख रहे होंगे और इनके पास में हार्डवेयर वॉलेट होगा, आपके पास में bitcoin है, आपने रखा bitcoin, आप जाके गए थाईलैंड की ट्रिप लेके चले आए, थाईलैंड में मसाज की मसाज करवाई, वहाँ bitcoin भी सेल कर आए। कोई भी कर सकता है, right? So there are lot of ways to sell crypto. तो यहाँ पर क्या है कि गवर्नमेंट को भी पता है कि यहाँ पर मल्टीपल कंट्री के साथ में लोग इस तरह की चीज़ें करने लगेंगे, इसीलिए क्या है कि इसके लिए एक देश काम नहीं कर सकता। कोई जाएगा दुबई जाएगा, दुबई की ट्रिप करेगा, बुर्ज खलीफा घूम के आएगा, शाम को जाके वहाँ एटीएम से अपनी crypto विड्रॉल कर लाएगा।
साढ़े तीन घंटे की फ्लाइट टिकट, साढ़े तीन घंटे की फ्लाइट है, पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये की टिकट है। तो बहुत सारे वेज हैं। तो यहाँ पर क्या है, गवर्नमेंट को भी इस चीज़ का कंसर्न है कि लोग इसका गलत यूज ना करने लगें। अगर आप इनकी बात आगे सुनोगे
इसीलिए सबके साथ बात कर रहे हैं, क्या कुछ स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर हम बन पाएंगे जिससे अगर सब लोग उसके रास्ते पे चलते हुए एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क हम बना देते हैं, हम इफेक्टिव रह पाएंगे। सो ये सब चर्चा में विषय चल रही है।
तो ये सब चीज़ों की अभी यहाँ पर चर्चा चल रही है और इसी का इसको क्या कि इंडिया एक तरीके से इसको फर्स्ट प्रायोरिटी में रख रहा है crypto को। तो ये अपने में बड़ी बात भी हो सकती है क्योंकि बहुत सारे, इसका एक, एक रीज़न ये भी है, बहुत सारे स्टार्टअप्स क्या है कि वो दुबई शिफ्ट हो गए और उनमें से कई सारे स्टार्टअप्स ऐसे थे, कई सारे लोग ऐसे थे जो एक बहुत मोटा पैसा एज ए टैक्स के रूप में देते थे। अब वो पैसा टैक्स का कहाँ जाएगा? तो ऐसा ही क्या है कि ऐसी एक्टिविटी इंडिया के अंदर हुई जहां पर क्या है कि बहुत सारे एक्सचेंजेस भी, crypto एक्सचेंज की बात कर रहा हूं, वो एक अपना ऑफिस क्या है कि दूसरी कंट्री में सेटअप करने लग गए, जो सेल्स दिखाई, प्रॉफिट दिखाई, वहां दिखाने लग गए, पैसा तो गया। अब यहाँ पर जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनको भी ये चीज़ का पता है, उनको भी इस चीज़ की समझ है कि भैया अभी इसके ऊपर एक्शन नहीं लिया तो मामला बिगड़ जाएगा। तो कोई यहाँ पर बैन की बात नहीं कर रहे, कोई यहाँ पर नेगेटिव बात नहीं कर रहे, crypto के लिए कोई खतरा नहीं बता रहे, और सारे जो मिनिस्टर हैं उनको भी इंस्ट्रक्शन दे दिए हैं कि कोई उलूल झुलूल बात मत करो यार bitcoin crypto के ऊपर। पिछले लगभग छह महीने से अगर आप देखोगे कोई भी पॉलिटिकल लीडर का नेगेटिव बयान नहीं आया crypto के लिए। अगर हम यहाँ पर दो तीन लोगों को छोड़ दें जो कि बॉटम हमेशा प्रेडिक्ट करते हैं, एक तो चेतन भगत जी, एक विवेक बिंद्रा जी, उन दोनों की विवेक बिंद्रा जी की और चेतन भगत जी की बहुत डीप अंडरस्टैंडिंग है bitcoin के बारे में, वो बहुत नॉलेज रखते हैं, तो उनकी बात छोड़ दें तो एक अलग बात है, बाकी कोई भी अभी नेगेटिव बयान नहीं आ रहा है। और आपने देखा होगा पूरे बजट सेशन के अंदर टैक्स के ऊपर कुछ ज़्यादा कुछ नहीं बोला गया। अब आप बोलोगे कि नहीं टीडीएस के ऊपर तो सात साल की सजा, भैया टीडीएस के ऊपर वो टैक्स ना पे करने के ऊपर है, वो एक अलग चीज़ है, बट उसमें क्या है crypto से कोई लेना देना नहीं है। वो किसी भी चीज़ का टीडीएस हो, उस अगर आप टीडीएस नहीं पे करते तो वो सजा सबके लिए सेम है, उसको नेगेटिव तरीके से मत देखो। टैक्स आप वैसे नॉर्मली पे नहीं करोगे उसके ऊपर भी सजा के प्रावधान है। तो ये आज की अपडेट थी, उम्मीद करता हूँ अपडेट पसंद आई होंगी। और हाँ, अब इंपॉर्टेंट अपडेट एक और, यहाँ पर बहुत सारे यूजर पूछ रहे हैं कि अभी यहाँ पर जो मार्केट है वो काफ़ी वॉलेटाइल चल रही है और ऐसे में क्या है कि मार्केट के अंदर ऑल्ट के अंदर करेक्शन भी आया है। तो यहाँ पर मैं आप सभी के साथ में pushpendra singh शॉर्ट चैनल के ऊपर वीडियो लेके आ रहा हूँ बहुत जल्दी, जिसमें मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से ऑल्ट कॉइन अभी ऐसे हैं जिनके अंदर आप एंट्री ले सकते हो। pushpendra singh शॉर्ट्स यूट्यूब के ऊपर सर्च करिए, चैनल मिलेगा, थर्टी थ्री थाउजेंड प्लस सब्सक्राइबर हैं और यहाँ पर इस तरह की अपडेट आपको टाइमली मिलती रहती है। ये अब वीडियो यहाँ पर बहुत पहले आ चुकी थी, लेकिन, अ, मैं डिटेल वीडियो यहाँ पर शॉर्ट वीडियो भी डालता रहता हूँ, यहाँ पर डिटेल वीडियो भी डालता रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और यहाँ पर पांच कॉइन मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ, उसको भी जाके वॉच कर लेना। मिलते हैं अगली अपडेट में, जब तक के लिए bye bye, take care, thank you very much.